हेलो दोस्तों, welcome to AutoTube India. आज का वीडियो होने वाला है Diesel Car Lovers के लिए, क्योंकि डीजल कार की जो मार्केट है वो बड़ी ही लिमिटेड होती जा रही है इंडिया में। लेकिन आज मैं उन ऐसी पाँच एसयूवीज के बारे में बताऊँगा जिनको आप देखकर काफी खुश होंगे और कई लोग तो इनमें से कई एसयूवीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसमें दो फेसलिफ्ट है और तीन पूरी नई एसयूवीज हैं। चलिए सबसे पहले नंबर पर बात करते हैं mahindra XUV 300 facelift की। जी हाँ, XUV 300 का फेसलिफ्ट वर्जन आ रहा है। ऑलरेडी स्पाइड टेस्टिंग वाली तस्वीरें आप लोग बहुत दिन से देखते जा रहे हैं। इसमें फ्रंट डिजाइन पूरी तरह से आपको नया मिलेगा, हेडलैम्प्स नए मिलेंगे, बम्पर नए मिलेंगे, वहीं बैक से भी ये पूरी तरह से नई होगी, टेल लाइट्स इसमें नहीं होगी, साइड से ज़्यादातर सेम ही होगी, एलॉय व्हील्स बस डिफरेंट होगी। हाँ, इंटीरियर में आपको बड़ा चेंज देखने को मिलेगा, जैसे बड़ी टच स्क्रीन मिलेगी जैसे आपको XUV 400 में मिल रही है। इसके अलावा वेंटिलेटेड सीट्स मिलेगी, वायरलेस चार्जिंग मिलेगी और एक दो और ऐसे कॉस्मेटिक चेंज अंदर देखने को मिलेंगे जिससे एक फ्रेश इंटीरियर आपको देखने में लगेगा। वहीं इंजन की बात करें तो इसमें आपको ऑलरेडी 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिलता है जो कि 115 हॉर्स पावर देता है और 300 एनएम का टॉर्क देता है। साथ ही इसमें आपको 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स मिलता है और उम्मीद की जा रही है कि 6 speed torque converter gear box automatic में आपको मिल सकता है। साथ ही ये इस साल के सेकेंड क्वार्टर में लॉन्च होगी। दूसरी और एक फेसलिफ्ट की हम बात करते हैं, ये है hyundai Alcazar facelift. दोस्तों, क्रेटा का फेसलिफ्ट आने के बाद जो अल्कजार है वो कहीं ना कहीं पुरानी सी लगने लगी थी, इसीलिए हुंडई अब फटाफट उसका भी फेसलिफ्ट वर्जन ला रहा है। और इसमें जो चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं, फ्रंट से आपको फ्रेश एक्सटीरियर देखने को मिलेगा, हेडलैम्प्स चेंज होगी, बोनट इसका चेंज होगा, बम्पर चेंज होगा, ग्रिल चेंज होगी। और वहीं बैक से भी बात करें तो इसमें आपको कनेक्टेड टेल लाइट मिलेगी। साथ ही जो इसकी टेल लाइट्स के अलावा बम्पर और जो डिग्गी की पोजीशनिंग है वो थोड़ी सी चेंज होगी, जिससे फ्रंट और बैक से तो ये पूरी तरह से नई दिखने लगेगी, लेकिन साइड से वैसी ही रहेगी, केवल एलॉय व्हील्स की डिज़ाइन चेंज होगी, बिल्कुल जो नई वाली क्रेटा आई है उसकी ही तरह। इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में आपको काफ़ी कुछ फ्रेश स्टाइलिंग देखने को मिलेगी, जैसे कि डुअल आपको 10.25 इंच के टच स्क्रीन मिलेंगे जैसे क्रेटा में ऑफर किया जा रहा है। इसके अलावा डुअल जोन एसी भी ऑफर किया जाएगा, एडास ऑफर किया जाएगा। साथ ही जो कनेक्टेड कार फीचर्स होंगे उसमें नए ब्लू लिंक के और भी फीचर्स ऐड किए जाएँगे। इंजन की बात करें तो वही सेम इंजन मिलेगा, 1.5 लीटर का डीजल इंजन, जिसमें आपको 114 हॉर्स पावर मिलता है और 250 एनएम का टॉर्क मिलता है, जो कि 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ ऑलरेडी ऑफर किया जाता है। तीसरे नंबर पे हम बात करने वाले हैं टाटा की कर्व। ये एक तरह की कूपे एसयूवी होने वाली है और इंडिया में पहली बार ऐसा होगा कि कोई इंडियन कंपनी एक कूपे एसयूवी ला रही है। ऑलरेडी भारत मोबिलिटी इवेंट में मैंने आपको ये इसकी डिज़ाइनिंग दिखाई थी, काफ़ी शानदार लग रही है। इसकी जो प्लेसिंग होगी वो नेक्सॉन से ऊपर और हैरियर से नीचे के लाइनअप में ये होगी। और जो इसका लुक है वो कूपे डिज़ाइन, जैसा कि मैं बोला आगे से बहुत कुछ आपको हैरियर जैसी देखने को मिलेगी। ये नेक्सॉन के प्लेटफॉर्म पे बनी है, लेकिन बैक से जो इसका स्लोपिंग डिज़ाइन है ये इसके लुक्स को काफ़ी इन्हेंस करता है। साथ ही इसमें आपको बहुत ही बड़ा बूट स्पेस मिलेगा, 400 लीटर से ज़्यादा, जिसमें इलेक्ट्रिक टेल गेट भी आपको ऑफर किया जाएगा। वहीं अगर हम फीचर्स की ही बात कर रहे हैं तो इंटीरियर में भी आपको 10.25 इंच का टच स्क्रीन मिलेगा। साथ ही जो ड्राइवर डिस्प्ले होगा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का, वो भी आपको 10.25 इंच का मिलेगा। वायरलेस चार्जर मिलेगा, पैनोरामिक सनरूफ मिलेगा। सेफ्टी में ऑलरेडी टाटा को महारत हासिल है, सिक्स एयरबैग्स मिलेगा, A B S, E B D, hill hold, E S C जैसे सेफ्टी फीचर्स तो ऑलरेडी मिलेंगे। 360 डिग्री कैमरा भी मिलेगा। साथ ही जो उम्मीद की जा रही है इंजन ऑप्शंस की अगर मैं बात करूं तो क्योंकि अभी हम इस वीडियो में केवल डीजल इंजन की बात कर रहे हैं, हालांकि ये आपको पेट्रोल और बाद में ईवी में भी ऑफर की जाएगी, तो इसमें डीजल इंजन आपको 1.5 लीटर का नेक्सॉन वाला ही ऑफर किया जाएगा, जिसमें 113 हॉर्स पावर मिलेगा और 260 एनएम का टॉर्क मिलेगा। ये आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और six speed AMT gear box के साथ ऑफर किया जाएगा। ये है टाटा की सिएरा। आपको बता दें कि ये आईसीई और ईवी प्लेटफॉर्म दोनों पे ही लॉन्च होगी, यानी आपको इसमें पेट्रोल, डीजल इंजन और ईवी दोनों ही ऑफर किया जाएगा। और यही सेम चीज़ टाटा अपनी कर्व में भी करने वाला है। लुक्स तो ऑलरेडी हमने आपको ऑटो एक्सपो में ही दिखा दिया था और ये लगभग 2023 से ये मॉडल ऑलरेडी टाटा का तैयार है। और आपको बता दें जो पहले टाटा सिएरा आती थी वो तीन डोर में आती थी, लेकिन ये वाली जो है वो फाइव डोर में आएगी। दोस्तों हम सबको पता है कि safety features, ride and comfort के मामले में टाटा को ऑलरेडी महारत हासिल है और फीचर्स भी इसमें जो tata curvv में मैंने आपको बताया है या जो फेसलिफ्ट में हैरियर में आ रहा है, वो सारे फीचर्स आपको टाटा सिएरा में मिलेंगे। 10.25 इंच की इंफोटेनमेंट भी मिलेगा और जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उस पर भी वो स्क्रीन मिलेगी, साथ ही वेंटिलेटेड सीट्स मिलेगी, कनेक्टेड कार फीचर्स मिलेंगे, साथ ही पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी। और जो इंटीरियर है ये काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न होने वाला है सिएरा का, क्योंकि जो इसका लुक है वो अगर बैक में आप देखेंगे तो बड़े-बड़े ग्लास हैं, तो काफ़ी एरी और रूमी इसका कैबिन होने वाला है। और साथ ही अगर इंजन ऑप्शंस की बात करें तो वहाँ पे थोड़ा सा मामला जो है वो डाइसी है, वो अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है कि ईवी में जब आएगी तो ईवी में एक चीज़ और सुनने में आ रहा है कि आपको फोर बाई फोर का भी ऑप्शन इसमें मिल सकता है। और वहीं डीजल इंजन की बात करें तो ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि नेक्सॉन वाला इंजन इसमें मिलेगा 1.5 लीटर वाला, कि आपको हैरियर वाला 2 लीटर का इंजन मिलेगा जिसमें आपको 170 हॉर्स पावर मिलती है। और साथ ही ये जो सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक के साथ जब आता है तो ये टॉर्क कन्वर्टर गियर बॉक्स के साथ आएगा। तो ये सारी चीज़ अभी एक स्पेकुलेशन है, लेकिन ये ज़रूर है कि टाटा सिएरा जो है वो काफ़ी धमाकेदार होने वाली है और वो 2025 के स्टार्टिंग यानी फर्स्ट क्वार्टर में लॉन्च की जाएगी। वहीं अगर प्राइसिंग की आप अंदाज़ा लगाएंगे तो ये थोड़ा सा हैरियर से नीचे होगी, यानी जो टाटा है वो भी अब मारुति की तरह ऐसा करने वाला है कि हर पचास हज़ार पे एक नया वेरिएंट आ जाएगा और अगर आप लाख से डेढ़ लाख रुपए खर्च करेंगे तो एक नई कार ही आ जाएगी। क्योंकि हम जैसे देखते हैं कि टियागो आती है, उसके बाद पंच आती है, टिगोर आती है, नेक्सॉन आती है, नेक्सॉन के बाद सीधे हैरियर आती थी। अब उस बीच में आपको tata curvv पहले आएगी, फिर tata sierra आएगी, फिर हैरियर आएगी, फिर सफारी आएगी। एक तरह का पूरा लाइनअप तैयार कर रहा है टाटा, क्योंकि ऑलरेडी उनको लोगों का इतना प्यार मिल रहा है और इतनी सेल्स जो बढ़ती जा रही है, अक्सर ही दो नंबर तीन नंबर की हाईएस्ट सेलिंग कार की लड़ाई चलती ही रहती है हुंडई और टाटा की, तो आने वाले समय में टाटा ज़रूर मार्केट में अपनी पकड़ बनाने के लिए ये सारे लाइनअप्स ऐड कर रहा है। साथ ही साथ ईवी पे टाटा ज़्यादा फोकस कर रहा है और आने वाली फ्यूचर में टाटा की जो ईवीज़ हैं, स्पेशली सिएरा, हैरियर और सफारी, ये आपको ईवी बड़ी रेंज के साथ फोर बाई फोर में ऑफर की जा सकती है। पांचवें नंबर पे हम बात करने वाले हैं सबसे ज़्यादा ग्लैमर में रहने वाली mahindra thar 5 door की। तो भाई अब महिंद्रा ने कंफर्म कर दिया है कि जो इसका लॉन्च है वो इसी साल मिड में होगा। उम्मीद की जा रही है 15 अगस्त को इसका लॉन्च हो सकता है। साथ ही आपको बता दें कि ये आपको पेट्रोल में, डीजल में, फोर बाई फोर में, फोर बाई टू में, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन सब में ऑफर की जाएगी। और जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट ये होने वाला है कि जो इसकी लॉन्चिंग प्राइस होगी वो मात्र 13 लाख से लेके 13.5 लाख के बीच से शुरू होने वाली है फोर बाई टू वाले वेरिएंट से, क्योंकि जो इसका 3 डोर वाला वर्जन आता है वो 11.25 लाख का आता है और वहीं स्कॉर्पियो एन जो है वो 13,60,000 से पेट्रोल वाला शुरू होता है। तो यानी लगभग स्कॉर्पियो एन के आसपास ही इसकी प्राइसिंग होने वाली है। कुछ दिनों से कई स्पाइट तस्वीरें आ रही हैं, कई यूट्यूबर्स ने कवर किया है, जैसे कि ऑटो क्रेजी और द कार शो चैनल पे भी एक वीडियो डाला है जिसमें काफी कुछ बड़ा ही क्लियर उन्होंने मेंशन किया है और काफी डिटेल्स कंफर्म हो गई है। तो चलिए एक्सटीरियर से पहले शुरू करते हैं। इसमें आपको न्यू एलईडी हेडलैम्प्स मिल रही है, न्यू फॉग लैम्प्स भी नजर आ रहे हैं, नए बम्पर की हाउसिंग भी फॉग लैम्प के अगल बगल नजर आ रही है। साथ ही जो इसकी ग्रिल है वो भी पूरी तरह से अब नई होने वाली है। बोनट ऑलमोस्ट सेम है। वहीं अगर साइड प्रोफाइल की बात करें तो सबसे पहली चीज जो आप ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि ये 3 डोर से 5 डोर हो रही है तो ये स्ट्रेच हो जाएगी और स्कॉर्पियो एन के प्लेटफॉर्म पे है तो जो इसका व्हील बेस है वो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। साथ ही सेकंड डोर के हैंडल्स जो हैं वो पिलर पे प्लेस किए गए हैं जैसे स्विफ्ट में आता है। इसके अलावा साइड में एक चीज़ और ऑब्जर्व करेंगे आप कि आपको जो एलॉय व्हील्स है वो 18 इंच और 19 इंच दोनों के ऑप्शंस दिए जाएंगे। साथ ही जो इसमें 4 व्हील डिस्क ब्रेक भी आपको मिलेगा। इसके अलावा अगर आप ऊपर की तरफ से देखेंगे तो आपको सनरूफ मिलेगी और जो इसकी रूफ होगी वो हार्ड टॉप होगी, यानी जो हार्ड वाला मटेरियल होता था फाइबर वाला वैसा नहीं, प्रॉपर स्टील वाली ही रूफ मिलेगी। अगर आप बैक से देखेंगे तो आपको ऑलमोस्ट सेम लगेगी, बैक से बहुत ज़्यादा अंतर नहीं देखने को मिलेगा।
आगे पीछे सेंसर्स और कैमरा मिलेगा, लेकिन 360 डिग्री कैमरा नहीं होगा।
वहीं इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में जब आप डैशबोर्ड को देखेंगे तो जो डैशबोर्ड की डिजाइनिंग है वो ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन ये ज़रूर है कि जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो पहले बड़ा छोटा आता था वो अब बड़ा कर दिया गया है। लगभग मुझे लगता है ऑलमोस्ट 10 इंच का होगा। साथ ही इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा एमआईडी वो भी पूरी तरह से डिजिटल आएगा, XUV 700 जैसा। स्टीयरिंग व्हील्स आपको स्कॉर्पियो एन वाली मिलेगी और फाइनल प्रोडक्शन के टाइम हो सकता है कि इसके एयर वेंट्स की डिजाइनिंग थोड़ी सी चेंज की जाए, लेकिन ग्लव बॉक्स जो है वो आपको पहले जैसा छोटा ही मिलेगा। साथ ही डोर में अब आपको जो पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं वो सारे दरवाजों पे मिलेंगे, बॉटल होल्डर भी मिलेगा।
सेंटर में भी आप देखेंगे तो आर्मरेस्ट मिलेगा, बॉटल होल्डर आपको मिल रहा है। और एक चीज और है कि अब इसमें आपको लेदर सीट्स भी ऑफर की जाएगी। इसके अलावा पुश बटन स्टार्ट स्टॉप मिलेगा। फ्यूल टैंक भी अब आप अंदर से खोल पाएंगे। थ्री डोर वाली थार की तरह आपको चाबी से ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी फ्यूल टैंक को। पीछे की तरफ आएंगे तो आपको एक बड़ा लेग रूम मिलेगा। इसके अलावा जो सीट्स होंगी वो सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट होंगी। रेयर में आपको एसी वेंट मिलेगा और जो साथ ही सीट होगी उसमें आर्मरेस्ट भी मिलेगा। इसके अलावा अंदर से आपको सनरूफ मिलेगा जो कि पैनोरामिक नहीं होगा, छोटा सनरूफ होगा, लेकिन ये सेंटर में प्लेस होगा, यानी आगे की तरफ नहीं होगा जैसे स्कॉर्पियो एन में होता है, ये थोड़ा सा पीछे वाली सीट के ऊपर की तरफ होगा। इसके अलावा जो पीछे के डोर्स होंगे उसमें जो ग्लास ओपन एरिया है वो थोड़ा सा छोटा होगा, बिल्कुल जैसे जिमनी में आता है। थर्ड रो की बात करें तो इसमें आपको बड़ा बूट स्पेस मिलने वाला है। और एक चीज और अभी तक कंफर्म हुआ है कि फाइव डोर थार जो है वो फाइव सीटिंग ऑप्शन में ही आपको मिलेगी। सेवन सीटर या सिक्स सीटर का कोई ऑप्शन इसमें अभी कंफर्म नहीं हुआ है। इसके अलावा सिक्स एयर बैग्स भी आपको इसमें मिल सकते हैं। पिलर्स पे आपको ए पिलर और बी पिलर पे ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं, जिससे आपको ऑफ रोड में या चढ़ने उतरने में मदद मिलेगी, क्योंकि इसका ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा खासा है। तो दोस्तों ये रही बात उन पांच एसयूवीज़ की, जिसमें से जो चार है वो इसी साल लॉन्च हो जाएगी दीपावली तक। केवल एक ऐसी टाटा सिएरा है जो अगले साल फर्स्ट क्वार्टर, यानी अगर अगले साल हम इसी समय मार्च तक की बात करेंगे तो लगभग वो भी लॉन्च हो जाएगी। तो ये ऐसी पांच हॉट एसयूवीज होने वाली है। आप बताइए कमेंट सेक्शन में कि आप इन पांचों एसयूवीज में से किस एसयूवी का वेट कर रहे हैं। Please like, share and subscribe and don't forget to press the bell icon and stay tuned to AutoTube India.